तो आज का हमारा टॉपिक C++ assignment operator है। देखिए, हमने डिफरेंट टाइप के Operators देखे थे। ये असाइनमेंट ऑपरेटर है, नाम से भी जैसे पता पड़ रहा है कि कोई वैल्यू असाइन करने के लिए काम में आता है। असाइनमेंट ऑपरेटर में मेन जो सबसे मेन ऑपरेटर एक है वही यही है, that is equals to sign, क्योंकि इसको हम नॉर्मल उसमें भी असाइन करने के लिए, वैल्यू असाइन करने के लिए ये वाला ऑपरेटर यूज करते हैं। तो this is the assignment operator equals to. Let's see an example. इसमें हमने एक वेरिएबल लिया इंट टाइप का x और equal to, this is the operator, ये ऑपरेटर लगाया और वैल्यू 10 असाइन कर दी है। तो यहाँ पे assignment operator main equal to है, इससे हम वैल्यू असाइन करते हैं, यानी कि आप लेफ्ट साइड के वेरिएबल को राइट साइड की वैल्यू असाइन करते हो। तो यहाँ पे जो भी वेरिएबल है उसको अब 10 असाइन हो गया है। असाइनमेंट, और इसमें अब एक और ऑपरेटर आता है एडिशन असाइनमेंट ऑपरेटर, जिसका साइन होता है plus equals to. Plus equals to sign कैसे वर्क करता है, इसका मतलब क्या होता है, ये वर्क करता है हमारा एग्जाम्पल से अगर हम इस चीज को समझें, यहाँ पे एक वेरिएबल लिया हमने x equals to 10 और एक और वेरिएबल, अब हम मान लीजिए उसी x को हमने x plus equals to अगर 5 लिखा, तो इसका क्या मतलब हुआ, अब ये मतलब हुआ कि जो x की करंट वैल्यू है यानी कि 10 इधर जाके, यानी कि करंट वैल्यू इधर जाके और इस वैल्यू के साथ प्लस हो जाती है, यानी कि अब x की नई वैल्यू क्या हो जाएगी 10 प्लस 5, क्योंकि ये शॉर्टकट है किस चीज का, अगर मैं x equals to x plus 5 लिखूं, उसकी शॉर्टकट की जगह हम प्लस इक्वल्स टू वाला ऑपरेटर लगा देते हैं। तो this is the plus equals to operator. बिल्कुल इसी तरीके से minus equals to, multiplication equals to भी चलता है। इसको हम एग्जाम्पल से और बेटर समझते हैं। यहां भी अब अगर हम एग्जाम्पल देखेंगे तो हमें अब क्या रिजल्ट आ रहा है, अगर हमने जब x equals to 10 और x plus 5 करके सी आउट में अब x लिया, तो x का रिजल्ट हमें 5 नहीं दिख रहा, हमें दिख रहा है 15। यहाँ पे देखिए अब 15 हमें x का रिजल्ट दिखाई दे रहा है। ये क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने ये वाला जो ऑपरेटर लगाया है, ये ऑपरेटर बेसिकली क्या कर रहा है, जो भी x की करंट वैल्यू है उसको इधर प्लस कर रहा है, यानी कि प्लस x, ये वाला काम करता है ये ऑपरेटर, ये शॉर्टकट है।
मुझे अब ये लिखने की जरूरत नहीं है, मैं सीधे प्लस इक्वल्स टू लिखूंगा। तो it means कि जो भी x की करंट वैल्यू है वो उसमें 5 ऐड हो जाएगा और वो फिर हम उसने उसको प्रिंट कर लिया और वैल्यू, नई वैल्यू x को क्या मिल गई, 15। ऐसे ही अगर मैं इसको माइनस इक्वल्स टू भी यूज कर सकता हूं। माइनस इक्वल्स टू क्या करेगा, उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देगा और नई वैल्यू को असाइन कर देगा।
5 कर दीजिए।
अभी देखिए 5 रह गया।
अब मल्टीप्लाई कर दीजिए सर।
हाँ, मल्टीप्लाई अगर हम कर देंगे तो वो उसको मल्टीप्लाई कर देगा, ये 50 आना चाहिए रिजल्ट, ये 50 रिजल्ट आ गया।
50 दे देगा।
और डिवीजन कर देंगे, हाँ तो डिवीजन हो जाएगा।
और डिवाइड करते हैं तो 2 आ जाएगा।
तो ये असाइनमेंट ऑपरेटर है, मतलब हम क्या कर रहे हैं, इधर वाली पार्ट को ये वैल्यू असाइन कर रहे हैं यहाँ पे करंट। तो पहला तो था इक्वल टू ऑपरेटर, बाकी plus equals to, minus equal to, multiplication equals to, division equals to, ये सारे के सारे इसके साथ और आगे। तो this is the example of assignment operator. अब हम वापस आगे, यहाँ इसमें सारे Operators की एक लिस्ट है और जो भी ऑपरेटर जरा दिखाई दे रहा है आपको, ये plus, minus, multiplication, division, even modulus and और मतलब ये कुछ इस तरीके के हैं, greater than, smaller than signs के साथ। ये भी हम अभी आगे और देखेंगे, क्योंकि अभी हम ऑपरेटर में लॉजिकल Operators वगैरह पढ़ेंगे, तो ये लॉजिकल Operators कहलाते हैं। हम लॉजिकल ऑपरेटर, कंपैरिजन ऑपरेटर, इन सब के साथ भी इनको यूज कर सकते हैं। तो यानी हमने अर्थमेटिक, हमने पहले तो एक असाइनमेंट ऑपरेटर इक्वल टू देखा, फिर हमने देखा कि हम अर्थमेटिक Operators जो कि प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन और मॉड्यूलस था, उनके साथ भी असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज कर सकते हैं। फिर आगे और एंड ये लॉजिकल Operators हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर है, सबके साथ हम असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज कर सकते हैं। तो these are assignment operators.